दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं OPS, NPS और अब UPS, देश में कैसे कैसे पेंशन स्कीम बदलता गया, किसमें कितना है फायदा, जानिए सब कुछ। जी हाँ दोस्तों, आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी कि देश में कब कब पेंशन सिस्टम में बदलाव किया गया है और वर्तमान में अब कौन सा पेंशन योजना सबसे फायदेमंद है कर्मचारियों के लिए। तो बने रहें आप इस वीडियो के लास्ट तक। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ। हर स्कीम के अपने फायदे और नुकसान हैं, इसलिए किसी भी स्कीम को चुनने से पहले आपको अपनी आवश्यकताओं और वित्तीय स्थिति का ध्यान रखना चाहिए। कौन सी स्कीम बेहतर है यह व्यक्तिगत जरूरतों पर निर्भर करता है। भारत में पेंशन स्कीमों में समय समय के साथ बदलाव किए गए। भारत सरकार ने कर्मचारियों की रिटायरमेंट के बाद की आर्थिक सुरक्षा के लिए पहले पुरानी पेंशन योजना यानी कि OPS लागू की थी, लेकिन बदलते समय के साथ सरकार ने इसे बंद कर दिया और उसकी जगह नई पेंशन योजना यानी कि NPS शुरू की। NPS को लेकर लंबे समय से विरोध चल रहा था और कर्मचारी पुरानी पेंशन योजना वापस लेने की मांग कर रहे थे। हालाँकि सरकार ने पुरानी पेंशन योजना को बहाल नहीं किया, बल्कि इसी मांग को ध्यान में रखते हुए सरकार ने एक नई पेंशन योजना यानी कि unified pension स्कीम की शुरुआत कर दी है। तो सबसे पहले अब जान लेते हैं कि जो पुरानी पेंशन स्कीम थी वो क्या थी। तो OPS सबसे पुरानी पेंशन योजना थी, इसमें कर्मचारियों को रिटायरमेंट के बाद के अंतिम वेतन का एक निश्चित हिस्सा पेंशन के रूप में मिलता था। यह योजना कर्मचारियों के बीच काफी लोकप्रिय थी और अब भी है, क्योंकि इसमें पेंशन की राशि निश्चित होती थी और महँगाई भत्ते के साथ बढ़ती रहती थी। इसके अलावा जब भी नया वेतन आयोग आता था तो कर्मचारियों की पेंशन भी पुरानी पेंशन योजना के तहत बढ़ती रहती थी और महँगाई राहत भी समय समय पर इसके इसमें बढ़ती रहती थी। लेकिन उसके बाद में सरकार ने नेशनल पेंशन सिस्टम यानी कि NPS को लागू कर दिया। तो यह OPS की जगह लाई गई योजना है। इसमें कर्मचारी और सरकार दोनों पैसे जमा करते हैं और रिटायरमेंट के बाद इस पैसे से पेंशन मिलती है। NPS में पेंशन की राशि निश्चित नहीं होती है, बल्कि बाजार के उतार चढ़ाव के अनुसार बदलती रहती है। इसमें पेंशन की राशि निश्चित नहीं होने के कारण रिटायरमेंट के बाद आय की अनिश्चितता रहती है, जो कई कर्मचारियों के लिए चिंता का विषय है। NPS को अधिक पारदर्शी और लचीला माना जाता है। इसमें निवेश के विकल्प भी होते हैं, जिससे रिटायरमेंट के बाद पेंशन की राशि बढ़ सकती है। लेकिन कर्मचारियों को इस पर विश्वास नहीं है, इसलिए कर्मचारी हमेशा old pension स्कीम की मांग करते रहें। उसके बाद में तीसरी पेंशन योजना सरकार ने लागू की, वो है unified pension scheme, यानी कि अब सरकार के द्वारा unified pension scheme को भी लागू करने का ऐलान कर दिया है। तो NPS में आई कुछ कमियों को दूर करने के लिए सरकार ने UPS लॉन्च की। इसे 1 अप्रैल 2025 से लागू किया जाएगा। NPS को लेकर कर्मचारियों में काफ़ी असंतोष था, उन्हें OPS जैसी निश्चित पेंशन चाहिए थी।
इसलिए सरकार ने unified pension स्कीम को लागू किया। UPS में OPS और NPS दोनों के फायदे हैं। इस योजना में OPS की तरह ही पेंशन की राशि निश्चित होगी और महँगाई भत्ते के साथ साथ बढ़ती रहेगी। साथ ही रिटायरमेंट के बाद परिवार को भी पेंशन मिलेगी। इसमें पेंशन की राशि निश्चित होगी, लेकिन साथ ही इसमें निवेश के माध्यम से भी रिटर्न मिलने की संभावना होगी, क्योंकि कर्मचारी का जो पैसा है वो निवेश किया जाएगा। तो ये तो रही तीसरी स्कीम। अब उसके बाद में आती है कि पेंशन स्कीम में इतने बदलाव क्यों हुए, क्यों ये सारे बदलाव किए गए कि तीन तीन पेंशन योजनाएँ कर्मचारी के लिए लाई गई। तो सबसे बड़ा बदलाव यानी कि जो कारण था इसका आर्थिक दबाव, दूसरा था निवेश और जोखिम, और तीसरा था कर्मचारियों की मांग। तो तीनों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। बढ़ती जनसंख्या और महँगाई के कारण सरकार पर पेंशन का बोझ बढ़ता जा रहा था। OPS के तहत पेंशन की राशि निश्चित होने के कारण सरकार को भारी वित्तीय बोझ उठाना पड़ रहा था। सरकार ने इसे इस आधार पर समाप्त किया कि यह योजना वित्तीय रूप से टिकाऊ नहीं है और आने वाली पीढ़ियों के लिए बोझ बन सकती है। तो इसकी वजह से OPS की जगह NPS लाई गई ताकि पेंशन का बोझ सरकार पर कम हो सके। तो ये पहला बड़ा कारण था कि OPS के बदले सरकार के द्वारा NPS लाई गई। दूसरा जो कारण था निवेश और जोखिम। OPS के बाद NPS के माध्यम से सरकार चाहती थी कि कर्मचारी भी अपने रिटायरमेंट के लिए बचत करें और बाजार के उतार चढ़ाव के अनुसार लाभ भी प्राप्त करें। NPS में निवेश के माध्यम से बेहतर रिटर्न मिलने की संभावना होती है, लेकिन इसमें जोखिम भी होता है, जिसकी वजह से NPS कर्मचारियों को पसंद नहीं आई। आपके हिसाब से कौन सी पेंशन योजना बेहतर है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तीसरा कारण यहाँ पर था कि कर्मचारियों की मांग। तो सरकारी कर्मचारी OPS को वापस करने की मांग कर रहे थे और अभी भी कर रहे हैं, क्योंकि NPS में पेंशन की राशि निश्चित नहीं होती थी। इसलिए इन तीन कारणों की वजह से सरकार को तीन पेंशन योजनाएँ लानी पड़ी। पहले OPS, उसके बाद में UPS, NPS और अब तीसरी UPS. तो इन तीन बड़े कारणों की वजह से सरकार को कर्मचारियों के लिए तीन पेंशन योजनाएँ लागू करनी पड़ी। तो अब यहाँ पर जानना जरूरी है कि इन तीनों पेंशन योजनाओं में से सबसे बेहतर पेंशन योजना कौन सी है दोस्तों। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हर स्कीम के अपने फायदे और नुकसान हैं, इसलिए किसी भी स्कीम को चुनने से पहले आपको अपनी आवश्यकताओं और वित्तीय स्थिति का ध्यान रखना चाहिए। कौन सी स्कीम बेहतर है यह व्यक्तिगत जरूरतों पर निर्भर करता है। तो यदि आपको लगता है कि NPS आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद साबित है तो आप NPS में कंटिन्यू कर सकते हैं।
लेकिन कुछ महत्वपूर्ण बात यहाँ पर कि यदि आप निश्चित पेंशन चाहते हैं और जोखिम लेने से बचना चाहते हैं तो OPS आपके लिए सबसे बेहतर विकल्प हो सकता है, क्योंकि OPS में निश्चित पेंशन मिलती है और समय समय पर यह बढ़ती भी रहती है, इसलिए किसी प्रकार का जोखिम OPS में नहीं होता है। वहीं यदि आप थोड़ा जोखिम लेने को तैयार हैं और बाजार से अच्छा रिटर्न चाहते हैं तो NPS भी एक अच्छा विकल्प हो सकती है। जैसे कि यदि आप रिस्क ले सकते हैं, ज़्यादा पैसा मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो NPS भी एक अच्छा पेंशन का विकल्प हो सकता है। तीसरा यहाँ पर UPS यानी कि unified pension scheme, कि यदि आप OPS की निश्चित पेंशन और NPS के निवेश के फायदे दोनों चाहते हैं तो UPS आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है। जैसे कि सरकार के द्वारा कहा गया है कि इसमें पेंशन की गारंटी भी दी जाएगी और मार्केट से अधिक रिटर्न मिलने की भी पूरी संभावना रहेगी और कर्मचारियों को इसको चुनने का विकल्प भी दिया जाएगा। तो दोस्तों, पेंशन स्कीमों में हुए इन बदलावों से ये स्पष्ट है कि सरकार रिटायरमेंट के बाद कर्मचारियों की आर्थिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। तो इसी की वजह से सरकार को तीन पेंशन योजनाएं लानी पड़ी, OPS, NPS और UPS. तो अब आपको पता लग गया होगा कि कौन सी पेंशन स्कीम आपके लिए फायदेमंद है, उसी के अनुसार आप पेंशन योजना चुनें। तो उम्मीद करते हैं जानकारी आपके फायदे की रही होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करके ऑन ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें, जिससे हर एक फायदेमंद जानकारी आप सबसे पहले देख पाएंगे। Thanks for watching this video.